हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल वीर साइंस प्रोजेक्ट में। तो सारे प्रोजेक्ट्स बाद में, तो सबसे पहले हैप्पी न्यू ईयर आप सभी को, और आशा है ईश्वर से मनोकामना है कि आप सभी अच्छे से रहें नया साल में और कुछ नया करें। तो आज हम भी कुछ नया करेंगे। तो ये जो आप मॉड्यूल देख रहे हो मेरे हाथ में, ये है टेम्परेचर कंट्रोल मॉड्यूल। इसको आप किसी भी टेम्परेचर मतलब हीटर में, गीज़र में, किसी भी जगह पे अप्लायंस में लगा सकते हैं। देन इसमें आप जो भी टेम्परेचर सेट करते हो उसी के टाइम पे ही अकॉर्डिंग ये कट जाता है, मतलब ऑटो कट कर देता सिस्टम को, ना हीटिंग ज़्यादा होने देता ना कम। जैसे ही सिस्टम फिर से हीटिंग डाउन होती है देन ये फिर से रीस्टार्ट हो जाता है। तो इसी सिस्टम को आज हम पूरा रिमोट कंट्रोल करेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में आपको मैंने दिखाया था कि ये कैसे वर्क करता है और इसका पूरा डायग्राम आपको दिखाया था। तो देन छोटा सा इंट्रो और उसके बाद शुरू करते इसे बनाना। तो भाई वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ठीक है, मतलब रिक्वेस्ट है, बाकी कोई बात नहीं, मतलब क्या ही कह सकते हैं। तो ये छोटा सा मॉड्यूल, इसमें जो छोटे छोटे स्विचेस लगे हुए थे जिससे हम इसको सेट करते हैं, तो स्विचेस को पहले हमने उखाड़ के कर दिया है बाहर। फिलहाल हमारे स्विचेस खराब थे इसलिए मजबूरी में निकालना पड़ा, बट आप स्विचेस निकालिएगा नहीं मॉड्यूल्स में, बस डायरेक्ट ऐसे ऐसे सिंगल सिंगल वायर्स लगाइए और जो स्विच पहले से लगी है उसको लगाने दीजिए। मतलब कनेक्टिंग के लिए आपको दो दो वायर्स निकालना है। तो जो येलो वाला और ग्रीन वाला है ये एक स्विच है, देन पर्पल वाला ब्लू वाला जो हमारा है वो दूसरी स्विच है, ग्रे वाला और वाइट वाला भी तीसरी स्विच है, ठीक है। तो स्विच खराब थी तो मैंने शॉर्ट कर दिया। आप स्विच रखोगे तो आप इसको रिमोट कंट्रोल से भी कंट्रोल कर सकते हैं और साथ में मैनुअल हाथ से भी। तो सेम मॉडल ऐसे ही होता है। तो इसके बैक साइड का रिले जो लगा हुआ था इसके अंदर इंटरनल, वो हमने निकाल के हैवी कर दिया है। तो सबसे पहले हम रेडियो कंट्रोल सिस्टम बनाएंगे। इसकी पिन्स आप देख लो, एच टी बारह डी है, ये एक आर एफ सिग्नल में यूज़ होने वाली डिकोडर आई सी है, ठीक है। देन वन फिफ्टी के का एक रेजिस्टेंस ले रहे हैं, इसको पिन नंबर सोलह और पंद्रह पे सोल्ड करेंगे, जिससे हमारा जो इस सर्किट का सिस्टम है वो एक्टिव होगा। सारी डिटेल्स वैसे मैंने पुरानी वाली वीडियो जिसके पहले की थी उसमें डाल दी है, बट फिर से मैं बता दे रहा हूँ। देन नौ आठ सात छः पाँच चार ये हमने इसका पासवर्ड की लिया हुआ है, मतलब, और वन के का रेजिस्टेंस इसलिए लगाया क्योंकि भाई इसमें भी आ गया एल ई डी जोड़ेंगे तो बाकी की पिन काट के निकाल दिया। देन ये डायोड है, वाइट वाला सीधा हमने माइनस और ब्लैक वाला प्लस है। तो पिन नंबर थर्टीन, पिन नंबर और इलेवन, ट्वेल्व, टेन ये हमारी आउटपुट पिन है, ठीक है। अभी हम रिसीवर सेक्शन बना रहे हैं, जो भी सिग्नल्स आएंगे वो रिसीव करने के लिए। तो डायोड का जो वाइट वाला हिस्सा है उसको बारी बारी से हमने आउटपुट के लिए लगा दिया। थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है भाई, ओपन सर्किट इसलिए दिक्कत कर रहा है। देन दस नंबर पिन पे हमने हंड्रेड ओम रेजिस्टेंस लगा दिया है, ठीक है। उसके बाद हम एक वन के का रेजिस्टेंस और ले रहे हैं जिसे हम अपने ग्यारह, बारह और तेरह पे लगा रहे हैं। फिलहाल मैं अभी से बता दे रहा हूँ, यहाँ पे अभी इसको आप सोल्ड मत करो। सोल्ड इसलिए नहीं क्योंकि आगे वीडियो में मैं इसको चेंज करके हंड्रेड ओम करूँगा। रीज़न इसके आगे जो हमने सर्किट लगाया था एलईडी, वो उसको वन के से जो पावर मिल रही थी वो थोड़ी कम मिल रही थी, तो हंड्रेड ओम कर दिया था। तो स्टार्टिंग में बता दे रहा हूँ भाई इसको चेंज कर लो, नहीं तो आगे आप देखोगे फिर से चेंज कर लेना।
देन सर्किट को ऑटो ऑन ऑफ करने के लिए, मतलब रिमोट से ऑन ऑफ करने के लिए जेके फ्लिप फ्लॉप चालीस सत्ताईस हमने आईसी ली है। ये फ्लिप सर्किट पे काम करता है पूरा, मतलब मैकेनिज्म। तो पिन नंबर इसकी जो मतलब सात और आठ है उसको एक साथ सोल्ड कर दिया, देन चार नंबर पे सोल्डिंग कर दिया। और ये हंड्रेड के का रेजिस्टेंस लिया है, इसको तीन और चार नंबर पे हम सोल्ड कर रहे हैं, ठीक है। तीन नंबर चार नंबर पे ही इनपुट देना है हमें। देन टेन के का रेजिस्टेंस ले रहे हैं, इसको इसका brown black orange colour code है, इसको भी तीन नंबर पे सोल्ड किया है। आप कनेक्शन देख ही रहे हो। बाकी सर्किट आपको बनाना पीसीबी पे है, तो नेक्स्ट वीडियो में पीसीबी पे बनाएंगे, बट ओपन इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप कनेक्शन देख लो कहाँ पे क्या लग रहा है, आपको दिक्कत ना हो इसमें किसी भी। तो कुछ जंपरिंग है, ये न्यूट्रल कनेक्शन और पॉजिटिव कनेक्शन दोनों उठाने, तो ये पॉजिटिव की सप्लाई चल रही है इसमें। पिन नंबर फाइव सिक्स और सिक्सटीन को हमने एक साथ शोल्ड कर दिया, मतलब भाई शॉर्ट कर दिया, काम हो गया खत्म, ठीक है। तो रिसीवर सेक्शन चल रहा है, तो अपना जो जेके फ्लिप फ्लॉप का सर्किट था उसको हम अपने पहले वाले चैनल पे जोड़ रहे हैं, मतलब रिसीवर सेक्शन में जहाँ से हमें आउटपुट्स मिलते हैं। तो नॉर्मली इसको हंड्रेड ओम के सामने लगा दिया। देन सात नंबर और नौ नंबर को इसलिए कनेक्ट किया है क्योंकि सात नंबर हमारा न्यूट्रल है चालीस सत्ताईस का और नौ नंबर हमारा न्यूट्रल है सेकंड आईसी का, तो पावर सप्लाई दे रहे हैं इस आईसी को। देन अट्ठारह नंबर सोल्ड कर दिया हमने दूसरे वाले की सोलह से, मतलब पॉजिटिव सोलह और अट्ठारह है इसका, तो मैंने भैया कर दिया, मतलब जो भी था फिलहाल। तो देन एक एलईडी ले रहा हूँ ग्रीन वाली, इसको जो रेजिस्टेंस मैंने पहले लगाया तो उस पर कनेक्ट किया। देन सत्रह नंबर पे, सत्रह नंबर पे ये एलईडी का काम किया मैं बता रहा हूँ। जब भी आप ट्रांसमीटर स्टार्ट करोगे ये एलईडी ऑटोमेटिक ग्लो हो जाएगी, मतलब ये पेयरिंग का इंडिकेशन दिखाती है एलईडी। तो पॉजिटिव वाला सिरा जो था हमारा वो हमने रेजिस्टेंस, वो सॉरी आपका सत्रह नंबर पे लगा दिया एलईडी का, और निगेटिव हमने रेजिस्टेंस पे। और ये हमारा है आरएफ मॉड्यूल, सौ मीटर दूर से भी ये आसानी से सब कवर कर लेता है। इसमें जीएनडी, डेटा, ग्राउंड ये सब लिखा रहता है, पर आपको तीन चीज़ें याद रखनी है। वीसीसी मतलब पॉजिटिव है, ठीक है, और डेटा पिन जो भी मैंने कनेक्ट किया है एच टी बारह डी के चौदह नंबर पिन पे कनेक्ट करना है इसको भाई, सिग्नल इन यहीं से होगा, मतलब रिसीव करेगा ये। और ग्राउंड को हमने क्या कहते हैं पिन नंबर जो उसका सात आठ था उस पर कनेक्ट कर दिया, सीधा सीधा आप समझ लो। और ये पॉजिटिव हम लगा रहे हैं जो कि हमारी अट्ठारह नंबर पे भी लग सकती है और सोलह नंबर पे भी दूसरी आईसी के। वीसीसी मतलब पॉजिटिव, जीएनडी मतलब निगेटिव होता है, और डेटा हमारा आउटपुट इनपुट के लिए। तो सेम एलईडी और ले रहे हैं इस फ्लिप फ्लॉप सर्किट में टेस्टिंग के लिए कि इसकी लाइट जल रही है कि नहीं, मतलब ये एक बार में ऑन होता है और ऑफ होता है कि नहीं। एक क्लिक आप करोगे तो ये स्टार्ट होगा, देन दूसरा क्लिक मारोगे तो ऑफ हो जाएगा, मतलब एक ही स्विच से ऑन ऑफ दोनों हो जाएगा। तो टेस्टिंग के लिए एलईडी लगा रहे हैं, बाकी अभी एलईडी ना भी लगाओ तो कोई इशू नहीं है। देन अब इसमें हमने लगाया था स्टार्टिंग में ऑप्टो कपलर और दो तीन ट्रैक यूज़ किए, बट सब फेल हो गया। तो एलडीआर सर्किट लिया मैंने और इससे हम खुद से बना रहे हैं एक ऑप्टो कपलर। ऑप्टो कपलर का काम यही होता है कि भाई एक साइड पे I R L E D जलती है, देन दूसरी साइड में सिस्टम हमारे एक्टिवेशन लेते हैं। तो बनाने का बहुत सिंपल प्रोसेस है। ऐसे फायर्स ले लीजिए, टेप लीजिए, लपेट लीजिए, एलईडी लगाई है, देन एलईडी के सामने एक मैंने लगा दिया एलडीआर। एलडीआर एक रेजिस्टेंस की तरह काम करता है, जितनी रोशनी इस पर ज़्यादा पड़ती है ये उसी के हिसाब से अपना रेजिस्टेंस कम करता है। ज़्यादा रोशनी मतलब लोअर रेजिस्टेंस, और जितना अंधेरा उतना ही ज़्यादा रेजिस्टेंस, मतलब ये दो चार दस ओम से लेके कई मेगा ओम तक जा सकता है रोशनी के दम पे। तो अभी जो हमने लेग टेढ़ी की ये हमारी एलईडी की पॉजिटिव वाली लेग है, क्योंकि सारा आउटपुट हमको निगेटिव मिलता है इसलिए हम पॉजिटिव लेग को एक साथ शॉर्ट कर रहे हैं। तो तीन मॉड्यूल हमें बिल्कुल ऐसे ही बनाने हैं, ठीक है, स्विचिंग कराने के लिए। तो सारे प्लस एक साथ कर रहा हूँ फिलहाल। अब क्योंकि ओपन सर्किट बनाना है बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाता है, दिक्कत होती है, परेशानी होती है, बट वही है कि पीसीबी बनाएंगे आपको समझ में नहीं आएगा और सारी मेहनत मतलब आपकी ख़राब हो जाएगी। तो आपकी मेहनत बची है तो उसी का काम कर रहे हैं। देन ये जो लेग्स बचे हुए हैं ये एलईडी के न्यूट्रल वाले हैं, मतलब यहाँ पे हम इनपुट देंगे। तो एलईडी के माइनस पे भी लगा लिया हमने तीन तार छोटे छोटे, और दूसरे साइड की जो छः लेग ओपन दिख रहे हैं आपको ये एलडीआर के हैं। ये बाद में हम बताएंगे कहाँ कनेक्ट करना है। ये आपका जो मॉड्यूल है टेम्परेचर वाला उसी पे कनेक्ट होगा स्विचिंग के तौर पे। तो देन मॉड्यूल का जो हमारा एलईडी का लेग था माइनस वाला सारा लेग हमने उठा के जो रेजिस्टेंस लगे थे हमारे वन के के वहीं पे लगा दिए। तो हमने जब इसको स्टार्ट किया तो एलईडी पे ग्लो बहुत कम आ रहा था, मतलब दम नहीं बन रहा था, मतलब ट्रिगर मैकेनिज्म सही से लग नहीं रहा था काम। देन जो एलईडी के सारे पॉजिटिव्स थे उसको हमने 18 नंबर या 16 नंबर जो भी आपको अच्छा लगता है उस पर कनेक्ट करो तो पॉजिटिव पे मतलब। तो ये सिस्टम नॉर्मल हमारा कनेक्ट हो गया। ये आगे जो हेडर हम लगा रहे हैं वो इसलिए ताकि हम अपने मॉड्यूल को कनेक्ट कर सकें, आपको ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट तार से भी जोड़ सकते हो, ज़रूरी नहीं झाम ताम करना। तो वही चीज़ अब चेंज करना है, जो हमने बताया था कि एलईडी को थोड़ा सा ब्राइटनेस कम मिल रही है तो वन के रेजिस्टेंस में मज़ा नहीं आ रही थी, इसको उठा के कर दिया किनारे और वन के के निकाल के यहाँ पे हम लगा रहे हैं हंड्रेड ओम का। तो सॉरी पहले ही आपको बता दिया था कि ये दिक्कत हो चुकी, बट वीडियो बन चुकी थी, पूरा मैकेनिज्म वापस बनाने में बहुत टाइम खाता, इसलिए भाई सीधा सा आगे दिखा दिया, नहीं तो चाहता तो आपको दिखा सकता था वन के पे काम करता हुआ, काम करता, बट वही है कि आपके लिए इफिशिएंट नहीं होता, अच्छे से काम नहीं करता। तो वो सारे वन के मैंने निकाल के हंड्रेड ओम कर दिए हैं, तो हंड्रेड ओम लगा दिए, ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मॉड्यूल पे जो एलईडी जा रही थी, एलईडी थोड़ा सा हाई पावर की थी, थोड़ा सा ब्राइटनेस नहीं ले पा रहा था। बाकी थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट ही आउट होता है यहाँ से भी, बट प्रॉपरली हमारा जो सेंसर जितनी तेज़ी से एक्टिव होना चाहिए उतनी तेज़ी से नहीं हो रहा था। तो वही अलग काम है कि जब तक मज़ा ना आए तब तक मज़ा नहीं आती काम करने, मतलब भाई क्या ही बोल रहा हूँ। तो सारे रेजिस्टेंस चेंज कर दिए हैं, हंड्रेड ओम के लगा दिए डायोड्स के आगे, ठीक है। अब प्रॉपर हमारा ऑप्टो कपलर जो बनाया है ना झमाझम चलेगा। देन एक पॉजिटिव सप्लाई और उठा रहे हैं, प्लस का तार मतलब, और ये मेरे को जहाँ से मैंने उठाया एलईडी के ऊपर से वहाँ से भी उठा सकते हैं आप, सोलह से भी और अट्ठारह से भी। देन एक हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस लगा रहे हैं और ये रेजिस्टेंस हमने लगा दिया वन नंबर पे अपने चालीस सत्ताईस के। यहीं से हमको आउटपुट मिलता है ना वन नंबर से। एलईडी जब ऑन होगी उसी समय हमारा ट्रांजिस्टर ट्रिगर करेगा, तो ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगेगा बीसी पाँच सौ सत्तावन।
ठीक है, या 188 भी लगा सकते हो। यहाँ पे मतलब लगेगा पीएनपी ट्रांजिस्टर जो निगेटिव से ट्रिगर हो, क्योंकि आउटपुट भी इसका निगेटिव है। तो एमीटर पॉइंट को हमने अपने पॉजिटिव पे लगा दिया, देन बेस को हमने लगा दिया वन नंबर पे हंड्रेड ओम के रेजिस्टेंस में। कलेक्टर ओपन है, देन कलेक्टर के आगे लगाएंगे रिले, पर रिले से पहले हम लगा रहे हैं एक डायोड, ताकि जब रिले चिटरिंग करती है उस समय में कोई रिवर्स करंट के कारण सर्किट में फॉल्ट ना हो। तो डायोड का जो व्हाइट वाला हिस्सा होता है उसको कलेक्टर पे जोड़ दिया, देन ब्लैक वाला जो हिस्सा है उसको वीसीसी पे या सॉरी ग्राउंड पे जोड़ना है हमें, ठीक है, जीएनडी पिन पे। तो किसी भी न्यूट्रल पे आप लगा सकते हो, तो लगा दिया। देन फाइव वोल्ट की रिले ही हमारी, पिन आउट दिखा देना उसका, बीच वाला कॉमन होता है, ऊपर कॉमन के राइट लेफ्ट में कॉइल होता है और नीचे एनओ और एनसी। एनओ का मतलब नॉर्मली ऑर्डर और एनसी का मतलब नॉर्मली कनेक्शन, जो मतलब ऑफ कंडीशन में रहता है। और यहाँ पर रिले में कोई साइंस नहीं लगानी है, रिले के बाद दोनों पिन जो होता है डायोड के राइट और लेफ्ट लगा दीजिए, काम खत्म। देन ये जो हमारा मॉडल हमने स्टार्टिंग में बनाया था इसको कनेक्ट कर दिया। अब कनेक्ट करने में कुछ नहीं करना, आप राइट लेफ्ट कैसे मॉडल लगा दोगे बिल्कुल वैसे ही लगेगा, मतलब हर एलडीआर पे एक स्विच। देन मॉड्यूल हमारा चूंकि है 12 वोल्ट का, इसलिए मुझे एडिशनल सप्लाई देनी पड़ रही है, ठीक है। बाकी ये मॉड्यूल 220 वोल्ट की भी आती है, सब झाम नहीं करना है। तो ग्राउंड दे दिया है और ग्राउंड के बाद मॉड्यूल पे पॉजिटिव का वायर होता है तो उस पर पॉजिटिव देना होता है। तो एनओ पे एक वायर लगा दिया, देन कॉमन पे हमने निकाला है पॉजिटिव, और इसको ले जाके जो प्लेट है हमारा मॉड्यूल का उस पर बारह वोल्ट लिखा होता है वहीं पे दे देना। अगर ये पाँच वोल्ट होता है तो सीधा यहाँ से पाँच वोल्ट ट्रांसफर हो जाता है और एक ही बैटरी से पूरा मॉड्यूल चल जाता है। बट क्या करे भाई, बारह वोल्ट का ही मॉड्यूल था मेरे पास, तो क्या ही करते। और कूड़े को भी फेंकना नहीं चाहिए, इस्तेमाल कर लेना चाहिए, काम आता है। तो अब सारे सिस्टम को सप्लाई देनी है। सप्लाई देने के लिए कहीं कनेक्शन ढूंढना नहीं है। जो हमारा आर एफ मॉड्यूल है रिसीवर वाला, उसके वीसीसी पे एक प्लस का तार लगा दीजिए और ग्राउंड जो लिखा हुआ है तीन चार जगह पे सारे एक ही हैं, किसी पर से माइनस उठा लीजिए, ठीक है। प्लस और माइनस कंप्लीट हो गया, काम खत्म। तो हमारा रिसीवर सेक्शन डन हो गया और हमारा बनेगा ट्रांसमीटर। तो ये ट्रांसमीटर है, थोड़ा सा कैमरा हिल रहा है, सॉरी उसके लिए, मेरा स्टैंड ख़राब हो गया, क्या कर सकते हैं। तो सेम पासवर्ड चार पाँच छः सात आठ नौ जो उसमें यूज़ किया था वही कनेक्शन इसमें भी कर रहे हैं। इसमें एच टी बारह ई लगाई है, इनकोडर आई सी। ये सिस्टम हमारा जो सिग्नल्स होता है इनकोड करती है, देन सेकंड वाले को भेजती है, मतलब ये टाइनी सा छोटा सा रिमोट बना रहा है। देन इसका जो चौदह नंबर है, चौदह नंबर को कनेक्ट कर रहे हैं पाँच नंबर से, मतलब ये सप्लाई हमें उठा के देनी पड़ेगी सिस्टम को स्टार्ट करने के लिए। तो जूम करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। देन ये कनेक्ट हो गया, उसके बाद वन ओम का रेजिस्टेंस लेना है, वन एम का, सॉरी वन एम का रेजिस्टेंस लेना है। वन एम नहीं मिलता आठ सौ बीस लगा दो आप, वन पॉइंट फाइव एम लगा दो, सब चलेगा, कोई इशू नहीं है। तो इसको हम लगा देंगे पंद्रह और सोलह नंबर पे। तो रेजिस्टेंस का पिन छोटा था भाई, तो मतलब पुराने रेजिस्टेंस था, पर नेम था नहीं, तो जो मिल गया वही यूज़ कर लिया। देन ये हेडर लगा रहे हैं, ये हेडर इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि मॉडल इसमें कनेक्ट कर ले, सोल्ड करेंगे तो अच्छा नहीं रहेगा। तो मॉडल में तीन होता है ट्रांसमीटर मॉडल में, वीसीसी, डेटा और जीएनडी, ठीक है। तो वीसीसी हमारा पिन नंबर एटीन पे लग जाएगा, उसके सेवनटीन नंबर पे डेटा लगाना रहता है, और ग्राउंड वाला देखिए मैं कनेक्शन दे रहा हूँ। चौदह नंबर पे एक जंपर और उठाना है, उसको ग्राउंड पे दे देना। अभी देना किस लिए मैं बताता हूँ, अभी स्विच होल्ड करनी है ना, इसलिए लंबे चौड़े तार लगा रहा हूँ। ये पीसीबी पे होता तो कितना आसानी होती, बट आप लोग का काम मुश्किल हो जाता।
तो मुश्किल नहीं करना, आपका काम आसान करना है। तो रिमोट देखिए कितने आसानी से बन रही है, पुश टू ऑन स्विच है, मतलब जब तक दबा कर रखोगे सिग्नल देगी, जैसे ही छोड़ोगे बंद हो जाएगी। तो तीन स्विचेस से हमको इस नॉर्मली सिग्नल चाहिए और एक स्विच से हम लैच करवाएंगे अपने रिले को, जिससे मॉड्यूल ऑन और ऑफ होगा, मतलब हीटर ऑन भी हो जाएगा ऑफ भी हो जाएगा। आप टेम्परेचर भी सेट कर सकते हो और मोड्स भी सिलेक्ट कर सकते हो कि कितना टेम्परेचर सेट करना है। तो इसका जो रिमोट का हमारा इनपुट डेटा लेता है वो पिन नंबर दस, ग्यारह, बारह, तेरह होती है। तो इस पर स्विच लगा दिया और देन साइड में ग्राउंड कर दिया, मतलब न्यूट्रल सप्लाई दे दी है। तो ऑलमोस्ट ये काम हो गया डन। अब इसमें कुछ नहीं करना, ठीक है। इसमें लगानी है, मतलब ये आईसी लगा दो भाई, सोल्ड लगा के नहीं करनी चाहिए, ख़राब हो जाती है। आईसी बेस यूज़ करना चाहिए, कभी सिस्टम ख़राब भी हो तो आप कर लो। देन आपको दिखाता हूँ आरएफ मॉड्यूल। देखिए इसमें चार पिन दिखी हुई है, एक जो एक्स्ट्रा पिन है वो एंटीने की है, ठीक है। तो वो डेटा को डेटा पे और वीसीसी को वीसीसी पे और ग्राउंड को ग्राउंड पे लगा देना, काम खत्म। तो ये आपको दिखा रहा हूँ जीएनडी डेटा कहाँ पे। तो सारे कनेक्शन हो गए डन, ये हो गया रेडी काम करने के लिए। अब जो हम वायर लगा रहे हैं पिन नंबर नौ पे लगा रहे हैं, निगेटिव सप्लाई दे रहे हैं इस पे, मतलब 3.7 वोल्ट देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना है, ठीक है। 5 वोल्ट तक भी काम करेगा आसानी से, बट 3.7 इनफ है। छोटी सी बैटरी लगाइए, देन काम खत्म। और ये पॉजिटिव का जो ब्लू वायर देख रहे हो ये पॉजिटिव है आपका, ये पिन नंबर 18 जो होती है उस पर लगा दीजिए या फिर मॉड्यूल के वीसीसी पॉइंट पे, और इसको सप्लाई देते ही ये सिस्टम हो जाएगा स्टार्ट रिमोट। तो सारा सर्किट रेडी हो गया, ठीक है। अब टेस्ट करते हैं, इस पर लगाते हैं बैटरी और आपको दिखाते हैं कनेक्शंस। बाकी हीटर सीटर तो आप खुद ही जोड़ लोगे, इतने समझदार हो। नहीं होगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको जो ज़रूरत होगी मुझसे हेल्प ले लीजिएगा, मैं मदद कर दूंगा। तो रिसीवर मॉड्यूल पे देखिए मैंने पहले बैटरी लगा दी, 3.7 वोल्ट से स्टार्ट हो जाएगा, बट अभी देखो अब ग्रीन लाइट नहीं जल रही मॉड्यूल की, ठीक है। बट जैसे ही रिमोट पे हम मतलब रिमोट पे बैटरी को कनेक्ट करेंगे वैसे ही स्टार्ट हो जाएगा उसका भी। 3.7 वोल्ट की बैटरी रिमोट पे लगा रहे हैं, देखिएगा जैसे ही कनेक्शन कंप्लीट होगा देन ऑटोमेटिक ग्रीन लाइट जल जाएगी, मतलब पेयर हो गया ये। आप ध्यान से देखो, देन बैटरी कनेक्ट की और ये देखिए ग्रीन लाइट जल गई ना, तो हमारा ट्रांसमीटर और रिसीवर आपस में पेयर हो गया। थर्मोस्टेट हमें लगा देना पानी में, और मॉड्यूल चूंकि हमारा 12 वोल्ट का था इसलिए 12 वोल्ट की एक एडिशनल बैटरी लगानी पड़ रही, भाई मजबूरी है, नहीं तो यहाँ पे आप 220 वोल्ट और 5 वोल्ट लगा देते हैं। देन रिमोट को उठाते हैं और देखिए मैं ऑन करता हूँ। फिलहाल इसके ऊपर डिस्प्ले आपको वाइट वाइट है इसलिए सही से दिख नहीं रहा होगा सिस्टम का, बट इस पर मेरे पास एक ग्लास पड़ा हुआ है ब्लैक कलर का, उसको रखता हूँ तो आपको क्लियर दिखाई देगा। देखिए मैंने ऑन पे दबाया एक बार तो ऑन हो गया। फिलहाल मैं डिस्प्ले को ब्लैक करता हूँ तो दिखेगा। अब ये देखिए सारा मोड्स दिख रहा है। तो जब एक बार आप क्लिक करोगे तो ये ऑन होगा, देन दोबारा आप क्लिक कर दोगे ऑफ हो जाएगा, मतलब आपका हीटर वीटर जो भी होगा सेम ऐसे ही चलेगा, ठीक है।
तो ये ऑन ऑफ आपको दिखा दिया और देन अब मोड चेक करते हैं। ऊपर वाले बटन दबाई, ये ब्लिंक करने लगा, मोड का ऑप्शन आ गया। अब प्लस से आप इसका मोड देखिए पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस ऐसे बढ़ता जा रहा है। धीरे धीरे आप इसका टेम्परेचर अप कर सकते हो और उसके नीचे वाले बटन को आप क्लिक करोगे तो ये डाउन होता चला जाएगा। तो जहाँ पे भी आप चाहो उस जगह पे होल्ड कर दोगे तो सेम उतना ही टेम्परेचर होते ही ऑटोमेटिक कट कर देगा। देन जैसे ही आप पानी निकालोगे ये फिर से ही उतने ही टेम्परेचर ले, मतलब उतनी ही टेम्परेचर पे लेकर आ जाएगा पानी को, फिर से हीटर कट ऑफ कर देगा। तो रिमोट कंट्रोल सर्किट है, एकदम मज़ा आएगी। तो सारे आइटम्स जो आप देख रहे हो, मैंने जितनी टेस्टिंग थी सब दिखा दी, रिसेट रिसेट तो मतलब फुल ऑप्शनल आपको दिखा दिया कि हाई रेंज का है, कमरे में रहो भाई, ठंडी के मज़े लो और रूम से ही स्टार्ट कर लो। और सारा सर्किट आपको बनाना है पीसीबी पे, अगर आप समझ गए तो ऐसे ही बॉक्स का इस्तेमाल कीजिए ताकि देखने में भी अच्छा लगे और किसी भी हीटर और गीजर में लगा दीजिए। तो वीडियो भाई यहीं तक था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं ऐसे पीसीबी पे भी मेक करके दिखाऊंगा। तब तक भाई हैप्पी न्यू ईयर अगेन। तो वीडियो यहीं पे था, वीडियो कंप्लीट करते हैं और Circuit diagram आपको मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आपको हैप्पी न्यू ईयर फिर से, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Take care, bye bye.